इस वीडियो में जो हम यूएफा चैंपियंस लीग का एक बड़ा मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Atletico Madrid versus Manchester City के बीच। मैच का वेन्यू होगा मैड्रिड। रात में 12:30 AM पे मैच स्टार्ट होगा। अब दोस्तों ये इस फिक्चर का सेकंड लेग मैच है। इससे पहले इस फिक्चर का फर्स्ट लेग मैच हुआ जो कि मैनचेस्टर सिटी के घर में हुआ था और मैनचेस्टर सिटी ने एक वन नील की लीड रजिस्टर कर ली है एटलेटिको मैड्रिड में, यानी कि उनके पास सेकंड लेग में आने से पहले एक गोल का एडवांटेज है। अब इस वाले मैच में अगर आपने देखा होगा ना, पूरे मैच क्या हुआ, सिटी ने पोजीशन डोमिनेट की थी, पूरा गेम डोमिनेट किया था। एटलेटिको मैड्रिड ने पूरे मैच में बस पार्क की थी, यानी कि ये लो ब्लॉक डीप डिफेंडिंग कर रहे थे, कुछ भी नहीं किया था इन्होंने, अटैकिंग इंटेंट बिल्कुल शो ही नहीं की थी। ये घर से ही मन बना के आए थे कि इस मैच में कैसे ना कैसे सिटी को गोल मारने नहीं देना है, फिर बाकी जो होगा सेकंड लेग में देखेंगे। लेकिन ये स्ट्रेटजी इनकी ऑलमोस्ट काम आ गई थी, बट वो वहाँ पे ना डिब्राइना इतनी अच्छी फॉर्म में, उन्होंने फोडन के साथ अच्छा लिंक ले करके एक गोल कैसे ना कैसे निकाल लिया और वो एक गोल का जो एडवांटेज है ना, बहुत क्रूशियल एडवांटेज, वो मैन सिटी के पास लग गया। अब आज के मैच में भी मेरे अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा चेंज तो एटलेटिको की इंटेंट नहीं होगी, वो आज भी ज़्यादा डिफेंडिंग ही करेंगे और काउंटर में हिट करने की कोशिश करेंगे। लेकिन आज पिछले मैच जैसा नहीं चलेगा ना, एक स्टेज ऐसी आएगी जब इनको श्योरली गोल स्कोरिंग का देखना होगा। अब मान लीजिए सेवेंटी सेवेंटी फाइव मिनट तक भी जीरो जीरो चल रहा है और सिटी पोजीशन डोमिनेट करे हुए है, तो वहाँ पे उस स्टेज में ना एटलेटिको मैड्रिड को काउंटर में हिट करना होगा। उसका फ़ायदा दोनों टीम को हो सकता है। सिटी काउंटर में मतलब सिटी को एटलेटिको मैड्रिड हिट कर सकते हैं और सिटी भी इनके अगेंस्ट गोल मार सकती है अगर ये कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत डिफेंसिवली लैप्सेस करेंगे। तो देखा जाए मैच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। On paper surely City favourite होगी, बट सिमियोनी जो एटलेटिको मैड्रिड के मैनेजर है ना, उनको अंडर एस्टिमेट हम नहीं कर सकते। वो एक जीनियस पर्सन है, उनको ऐसे मैचेस में बहुत बार मतलब मैनेज करने का उनको पास एक्सपीरियंस है। पास्ट में एटलेटिको मैड्रिड को कई बड़े बड़े मैचेस जिता चुके हैं, तो श्योरली हम उनको अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। फिलहाल ऑन पेपर फेवरेट सिटी होने वाली है, लेकिन एटलेटिको मैड्रिड श्योरली एक कमबैक कर सकती है। इवन ये सिटी को नॉकआउट में बाहर भी कर सकती है। आपने देखा है पहले भी सिटी लास्ट कुछ सीजन से यूसीएल में इतने क्रूशियल स्टेज में बॉटल किया उन्होंने, बाहर हो चुकी है, जबकि वो वन ऑफ द फेवरेट्स की तरह उतरी थी। तो ऐसा हो सकता है, बट फिलहाल के लिए जो फेवरेट होगी वो सिटी ही रहेगी। अब उस वाले मैच के बाद ना एटलेटिको मैड्रिड ने एक और मैच खेला और वो एक वीक मायोर्का साइड से वन नील से हार गए थे। इस मैच में वो एज अ फेवरेट उतरे थे, ऑल्दो कुछ मेन प्लेयर्स इसमें भी नहीं खेले, लेकिन देखा जाए वो मायोर्का से उस मैच के बाद ला लीगा में भी हार गए, तो उतनी अच्छी फॉर्म में वो नहीं चलने हैं। वहीं सिटी ने उस वाले मैच के बाद एक टू टू का ड्रॉ खेला अच्छी लिवरपूल साइड से। अब मैं आपको एक फैक्ट बताता हूँ, वो ये है Atletico Madrid are winless in their last seven home games in UEFA Champions League, यानी कि अपने पिछले सात होम मैचेस में एटलेटिको मैड्रिड एक भी मैच नहीं जीत पाई है चैंपियंस लीग में। चार उन्होंने ड्रॉ खेले हैं और तीन वो हारी है। यानी कि अभी देखा जाए उनकी जो रिसेंट फॉर्म है ना अपने घर में यूएफा चैंपियंस लीग में एटलेटिको मैड्रिड की, वो अच्छी नहीं है। पिछले सात में वो एक भी मैच नहीं जीते हैं। तो ये स्टेट जो है सिटी के फेवर में है और एटलेटिको के अगेंस्ट जा रहा है। अब इस मैच की बात करूं, फेवरेट्स ऑब्वियसली सिटी होगी, फार बेटर वो फुटबॉल खेल रहे हैं, स्क्वाड क्वालिटी में भी बहुत अच्छे हैं, गेम में पूरी तरह से डोमिनेट करते हैं वो। बट एटलेटिको का अंडर एस्टिमेट मत करना, ऑल्दो स्मॉल लीग में अभी के लिए सिटी को ही फेवर करके टीम बनाऊंगा, लेकिन ग्रैंड लीग में ना एक गोललेस ड्रॉ और एक narrow Atletico one nil two nil victory वाली टीम जरूर ले जाना। फिलहाल के लिए स्मॉल लीग में हम सिटी को ही फेवर करेंगे, ग्रैंड लीग में कुछ कॉम्बिनेशन एटलेटिको, कुछ सिटी और कुछ ड्रॉ वाले कॉम्बिनेशन आप ले जा सकते हैं। तो अभी प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, पहले सिटी की बात करते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट्स होंगे, मैं इनके मैक्सिमम प्लेयर पिक करने वाला हूँ स्मॉल लीग में, यानी कि सेवन। तो सिटी के लिए डियाज डाउटफुल है, ऑल्दो इन्होंने ट्रेवल किया है, लेकिन I think ये स्टार्ट नहीं करेंगे, और गेब्रियल हिसूस इस मैच में सस्पेंडेड है। तो इनकी इलेवन देखते हैं। एडरसन इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे, वॉकर, स्टोन्स, लपोर्ट और जाओ कैंसलो। अब दोस्तों इस मैच में ना किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, सिटी को करूंगा, और बहुत अच्छा चांस है सिटी के क्लीन शीट का, क्योंकि एटलेट ऑल्दो एटलेटिको को हर हाल में गोल मारना है इस मैच में। आप देखिए, क्योंकि अगर गोल नहीं मारेंगे वो वैसे ही बाहर हो जाएंगे। अगर गोललेस ड्रॉ होता है सिटी को फायदा है, अगर वन वन ड्रॉ होता है सिटी को फायदा है। तो यहाँ पे एटलेटिको को हर हाल में गोल ही बचा सकता है, बट स्टिल यहाँ पे सिटी डिफेंसिव वाइज बहुत ज़्यादा सॉलिड है। और इस मैच में ना जो सिटी के डिफेंडर है कुछ कुछ खासतौर पे सेंटर बैक तो हंड्रेड प्लस पासेस भी कंप्लीट कर सकते हैं, क्योंकि एटलेटिको बिल्कुल पोजीशन नहीं रखती है, वो काउंटर में हिट करते हैं, सिटी हैवी पोजीशन डोमिनेट करती है। तो मैं अभी के लिए आपको रिकमेंड करूंगा चार के चार डिफेंडर आप पिक कीजिए। अगर आप चार नहीं भी पिक करते, एक एक्स्ट्रा टैकल ले आते हैं, तब भी मिनिमम तीन तो श्योरली पिक करना, इनसे कम मत करना। बट अभी के लिए सेफ्टी वाइज मैं चार के चार डिफेंडर पिक कर रहा हूँ। अगर आपको तीन चूज करने हैं फिलहाल के लिए कैंसलो लपोर्ट मेरी टॉप टू चॉइस है, स्टोन से वॉकर में अपना कॉल ले सकते हैं। कैंसलो को तो इवन आप स्मॉल लीग में भी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं, बहुत अटैकिंग फुल बैक है, पासेस बहुत करते हैं, चांस क्रिएट बहुत करते हैं, डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं। इवन और लेपोर्ट हेडर्स में बहुत सॉलिड है, और लपोर्ट तो इस मैच में हंड्रेड प्लस पासेस कंप्लीट कर सकते हैं। बाकी स्टोन्स वॉकर में अपना कॉल लेना अगर एक ड्रॉप करना है। इस मैच में मुझे लग रहा है वॉकर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, राइट साइड से एक क्रॉसेस वगैरह बहुत दे सकते हैं, क्योंकि डीप डिफेंडिंग करती है एटलेटिको, वहीं स्टोन्स हेडर्स में अच्छे और पासेस बहुत ज़्यादा बना सकते हैं। तो यहाँ पे अपना कॉल लेना। फिलहाल के लिए मैं चार के चार पिक करने वाला हूँ। डिब्राइना जिस तरह की फॉर्म में, रेड हॉट फॉर्म में मस्ट पिक रहेंगे, और बड़े बड़े ओकेजन में मोस्टली टाइम ये डिलीवर करते हैं। अभी लिवरपूल के अगेंस्ट भी बेहतरीन गोल मारा, तो मस्ट पिक रहेंगे। जिस तरह की फॉर्म में एक टॉप कैप्टनसी ऑप्शन रहेंगे। लास्ट टाइम भी सिटी के अगेंस्ट नहीं, एटलेटिको के अगेंस्ट जो एकमात्र गोल मारा इन्होंने ही मारा था। और जो टीम डीप डिफेंडिंग करती है ना, उसमें जो प्लेयर मोस्ट क्रिएटिव होता है वो उसका रोल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो डिब्राइना मस्ट पिक है।
महारेज भी मस्ट पिक रहेंगे, ऑल्दो पिछले मैच में एटलेटिको के अगेंस्ट उतना अच्छा नहीं किया, लेकिन कभी भी ये अच्छा कर सकते हैं, मतलब गोल असिस्ट कर सकते हैं, बहुत टॉप क्वालिटी प्लेयर हैं। दूसरा इस टीम के मेन चॉइस पेनल्टी टेकर हैं, तो ऐसे प्लेयर को तो हम ड्रॉप नहीं कर सकते, तो डिब्राइना के अलॉन्ग साइड महारेज भी मस्ट पिक रहने वाले हैं। रॉड्री प्लेयर अच्छा है, विदाउट गोल असिस्ट अच्छे पॉइंट दे सकता है, बट अभी मैं थोड़े अटैकिंग ऑप्शन पे प्रेफरेंस दे रहा हूँ। अभी के लिए मैं रॉड्री के साथ नहीं जा रहा हूँ और मैं ग्रिलिश को भी अभी के लिए पिक नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जब से सिटी आए उतनी अच्छे मतलब फॉर्म में उतने वेल सेटल्ड नहीं लगे जैसे एस्टन विला में हुआ करते थे। ऑल्दो इस मैच में लेफ्ट साइड से मतलब विंग से ये अपनी पेस का यूज़ करके एक्सप्लॉइट कर सकते हैं जो उनकी डीप डिफेंस लाइन है, बट अभी के लिए मैं ग्रिलिश के साथ नहीं जा रहा हूँ। मैं या तो थर्ड प्लेयर पिक करूंगा फिल फोडन, या मैं जाऊंगा बर्नार्डो सिल्वा के साथ। फोडन के साथ आपको एडवांटेज ये है हाफ क्रेडिट कम के मिल रहे हैं, लेकिन बर्नार्डो भी इक्वली इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। बट अभी जहां तक है मैं फिल फोडन के साथ जाऊंगा, जो लास्ट मैच में इनकी जो डिफेंस लाइन ब्रेक की थी ना एटलेटिको की, वो फोडन और डिब्राइना ने मिलकर की थी। डिब्राइना ने गोल मारा था, फोडन ने बेहतरीन असिस्ट दिया था। इनकी पेस एटलेटिको को तंग कर सकती है। अभी के लिए मैं फोडन के साथ जा रहा हूँ, पेनल्टी वगैरह भी अर्न कर सकते हैं, बट आप बर्नार्डो सिल्वा के साथ भी जा सकते हैं, ये भी एक टॉप क्लास प्लेयर है, गोल असिस्ट कर सकते हैं, विदाउट गोल असिस्ट भी अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। तो अगर आप तीन डिफेंडर चार अटैकर ले आ रहे हैं फिर तो सही है, तीन डिफेंडर कोई और फिर De Bruyne, Mahrez, Foden, Bernardo Silva चारों को भी कर सकते हैं। अगर आप चारों डिफेंडर ले आ रहे हैं फिर फिफ्थ और सिक्स मेरे डिब्राइना मारेज है, सेवन्थ आप अपना कॉल लेना, इधर बर्नार्डो सिल्वा इधर फिल फोडन। तो ये मैनचेस्टर सिटी की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। और ये इनके इस सीजन के मैंने प्रीमियर लीग के स्टेट लिखे हैं, ये स्टेट आप देख के उसका चाहे तो स्क्रीनशॉट क्लिक कर सकते हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं एटलेटिको मैड्रिड की। हेक्टर हरेरा और होसे मारियो हिमेनेज इस मैच में डाउटफुल होने वाले हैं, तो इनकी इलेवन देखते हैं। यान ओब्लेक इनके गोलकीपर है, इनको मैं श्योरली पिक करूंगा, सिटी ज़्यादा अटैक करेगी, ये हमें अच्छे खासे सेविंग पॉइंट्स इस मैच में दे सकते हैं। अब ये आजकल थ्री इन द बैक में खेल रहे हैं, सेविक, फिलिपे और रिनाल्डो इनके तीन सेंटर बैक होंगे। इसके अलावा जो इनके लेफ्ट विंग बैक होंगे लोदी, ये चार बंदे आपको मिलेंगे फैंटेसी प्लेटफॉर्म में डिफेंस सेक्शन में, जबकि लोरेंटे मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड हैं। अभी के लिए ना इन इस बैकलाइन में मुझे दो अच्छे ऑप्शंस लग रहे हैं, एक है रिनाल्डो एक है लोदी। रिनाल्डो डिफेंसिव वाइज इस टीम का one of the best player है, बहुत टैकल्स इंटरसेप्शन ये बंदा करता है। इवन पिछले मैच में सिटी के अगेंस्ट किसी भी डिफेंडर ने अच्छे पॉइंट नहीं दिए थे रिनाल्डो के सिवाय, इन्होंने बहुत अच्छे टैकलिंग इंटरसेप्शन पॉइंट दिए थे, तो एक सेफ प्लेयर रहेगा। बट इस मैच में ना लोडी भी बहुत अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, क्योंकि इस मैच में ना इक्वली इनको अटैक भी करना होगा, गोल मारने को देखना। और लोडी एक अटैकिंग विंग बैक है जो डिफेंसिव वर्क तो करते हैं, साथ ही जब काउंटर में जब इनके जो फुल बैक होंगे ना सिटी के, थोड़े आगे निकल गए तो स्पेसेस छूटते हैं, उसका फायदा उठा के क्या भरोसा रैंडम गोल असिस्ट कर दे। और पास में इन्होंने गोल्स वगैरह किए हैं ला लीगा में भी और इन्होंने मैन यूनाइटेड वाले मैच में भी स्कोर किया था। तो यहाँ पे अपना कॉल लेना, लोधी का भी सिलेक्शन भी आई है। I think इन दोनों में मैं किसी एक के साथ जाऊंगा, शायद मैं लोधी के साथ जाऊँ, सेफ I think Ronaldo ही रहेंगे क्योंकि ये डिफेंसिव वाइज लोधी से ज़्यादा अच्छे है, बहुत टैकल इंटरसेप्शन करते हैं। बाकी सेविक फिलिपे अभी के लिए मैं पिक नहीं कर रहा हूँ, ऑल्दो दोनों हेडर में अच्छे हैं लेकिन डिफेंसिव वाइज बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है। तो डिफेंसिव किसी के साथ जाना है, इन दोनों में किसी एक के साथ जाया जा सकता है। मिडफील्ड में कोके अब बहुत स्लो हो गए हैं और उतने फैंटेसी पॉइंट भी नहीं देते, ऑल्दो इस टीम के कैप्टन है, बड़ा प्लेयर है, बड़े मैच में अच्छा कर सकता है, बट अभी के लिए मैं पिक नहीं करूंगा। डिपॉल और कॉन्गडोनिया भी बहुत अच्छे प्लेयर है, कॉन्गडोनिया आपको अच्छे डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं। रोड्रिगो डिपॉल एक बहुत क्रिएटिव प्लेयर है और ये वैसा प्लेयर है ना जैसा आपने कल मॉड्रिच का असिस्ट देखा होगा जो चेल्सी वाले मैच में उन्होंने दिया था रोड्रिगो गोयस को, वैसे ही टाइप की ये भी इनके पास भी विजन है, ऐसी बॉल्स ये भी बना सकते हैं, असिस्ट वगैरह कर सकते हैं, डिसेंट डिफेंसिव पॉइंट कर सकते हैं। दोनों टॉप क्लास प्लेयर हैं, बट अभी प्रॉब्लम क्या है ना, इन दोनों का क्रेडिट इतना ज़्यादा है कि मैं इन दोनों को अपनी टीम में एडजस्ट नहीं कर पाया। अगर मेरे पास क्रेडिट प्रॉब्लम नहीं होती मैं श्योरली इन दोनों में एक के साथ जाता, डिफेंसिव पॉइंट ऑफ व्यू से कॉन्गडोम्बिया, थोड़ा सेंट्रली जो थोड़ा अटैक कर ले उस पॉइंट ऑफ व्यू से डिपॉल। तो अगर आपके पास क्रेडिट बचता है आप इनमें से किसी एक के साथ जा सकते हैं। फिलहाल मैं मिडफील्ड में मार्कोस लोरेंटे के साथ गया हूँ, एट पॉइंट फाइव में मुझे मिल रहा है और ये पिछले मैच में एज अ सेंटर मिडफील्डर खेले थे ना, इस मैच में एज अ विंग बैक खेलेंगे। और जब भी Llorente as a wing back खेलते हैं ना, डिफेंसिव वर्क बहुत करते हैं और वही चीज़ जो लोधी पे लागू होती है इन पे भी होती है, जब स्पेसेस छोड़ेगी सिटी काउंटर में हिट भी करने की कोशिश करेंगे। तो अभी के लिए मैं मिडफील्ड में लोरेंटे के साथ गया हूँ, बट इनका यह है ना कभी कभी जल्दी सब्सिट्यूट कर देते हैं सिमियोनी, बट I think वो जब ये मिडफील्ड में खेलते हैं तभी करते हैं, शायद विंग बैक खेले तो इनको पूरे मौके दे, मतलब फुल नाइन्टी मिनट खिलाए। फॉरवर्ड में कोरिया और फिलिक्स होंगे, नहीं सॉरी यहाँ पे कोरिया के प्लेस में ग्रिजमैन भी खेल सकते हैं, जो भी खेलेगा ना, बट उन दोनों को तो मैं एक साथ पिक नहीं करने वाला। फिलहाल मैं जाऊंगा फिलिक्स के साथ ही, ऑल्दो अगर कोरिया भी खेले या ग्रिजमैन भी खेले, लेकिन मैं फिलिक्स को ही प्रीफर करूंगा। ये इस बंदे के पास पेस बहुत अच्छी है, काउंटर अटैक में सिटी को हिट कर सकता है और इनकी रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा अच्छी है। मतलब अटैकिंग प्लेयर रिसेंटली उतना अच्छा नहीं कर रहे हैं एटलेटिको में, कुछ ही कर रहे हैं जिसमें एक फिलिक्स है। तो अभी के लिए मैं फिलिक्स के साथ जा रहा हूँ, आप कोरिया ग्रिजमैन में जो खेला चाहे उसके साथ जा सकते हैं, बट मेरी चॉइस फिलिक्स रहेंगे। और पिछले मैच में आपने देखा होगा ना, ऑल्दो ये बिल्कुल ही मतलब अटैक नहीं कर रहे थे, ऐसा विंग बैक ही खेल लेते और ग्रिजमैन, जबकि ये फॉरवर्ड प्लेयर है, लेकिन फिलिक्स ने चार या पाँच इंटरसेप्शन किए थे। इससे बदलता है कितने ज़्यादा पेसी है, क्योंकि क्विक प्लेयर ही इंटरसेप्शन कर सकते हैं, तो वे विदाउट गोल असिस्ट भी डिसेंट पॉइंट इस मैच में दे सकते हैं। तो ये एटलेटिको मैड्रिड की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अगर ये इलेवन खेली पेनाल्टी होती है ना, फिलिक्स कोरिया ग्रिजमैन में कोई भी पेनाल्टी ले सकता है I think, क्योंकि जो सुआरेज है वो सब्सिट्यूट से ही फीचर करेंगे। फिलहाल ये एटलेटिको मैड्रिड के सीजन के ला लीगा के स्टेट है, आप स्टेट्स देख के उसका स्क्रीनशॉट क्लिक कर सकते हैं। अभी जो मेरी प्रेडिक्शन है एक वन वन ड्रॉ है, दूसरी मेरी एक two one Man City victory है। ऑल्दो एटलेटिको मैड्रिड अपने घर में पूरी तरह से उलटफेर करके सिटी को बाहर कर सकती है, बट मैं फिलहाल सिटी को ही बैक कर रहा हूँ, एक ड्रॉ के लिए जा रहा हूँ। तो ये मेरी डेमो टीम है, गोलकीपर यान ओब्लैक एटलेटिको के लिए, चारों डिफेंडर अभी मैंने सिटी के लिए और लोधी लिया, अब इनके प्लेस में रिनेल्डो पिक कर सकते हैं। बाकी डिब्राइना मेरे कैप्टन है, महारेज है, फोडन है। अगर क्रेडिट बचता है फोडन के प्लेस में मे भी आप बर्नार्डो सिल्वा पिक कर सकते हैं। यहाँ फिलिक्स लिया, लोरेंटे लिए, अगर क्रेडिट बचता है आप लोरेंटे के प्लेस में भी कॉन्डोम्बिया या रोड्रिगो डिपॉल पिक कर सकते हैं। कैप्टनसी जिस तरह की फॉर्म में केविन डिब्राइना है वो सेफ कैप्टन रहेंगे। वाइस कैप्टनसी अगर आप सिटी को फेवर करें, महारेज, फोडन, कैंसलो बेस्ट ऑप्शन है। अगर आप एक वन वन ड्रॉ के लिए जा रहे हैं, मे बी फिलिक्स, या आप यहाँ पे पिक करेंगे वो क्या नाम है ग्रीजमैन कोरिया में कोई, या मे बी आप रेनल लोधी को वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं, लेकिन लोधी एक रिस्की ऑप्शन रहेंगे। तो ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी लाइनअप आने के बाद मैं Telegram Channel में पोस्ट करूंगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।